जेहिं साथियों जैसा कि आपको पता है लेकपाल भरती अठकी हुई है। आपने जितने भी यूटूबर्स को देखा होगा वो ये बताते हैं कि कट ओफ कम हो सकती है। पर नए आये हैं तो एकदम रियल अपडेट जानने के लिए पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन दबादे। तो दोस्तो समसे पहली बात कि 15,000 संदिग्द व्यक्तियों का क्या हुआ। दोस्तो एक बात बताईए कि आपको और हमको यह है कैसे पता चला कि 15,000 व्यक्ति संदिग्द हैं। कैसे पता चला कमेंट बॉक्स में लिखके बताईए। आपको YouTube के माध्यम से पता चला, STF ने ही यह आपका जो केस है यह उबारा था, STF की ही तो यह कया मत थी कि उसने क्या किया था, कि 15,000 व्यक्तियों को सामने लाया था कि यह 15,000 व्यक्ति आपके संदिग्द हैं। तो दोस्तो एक बात बता दूँ, जो आपकी STF है, उसने जो 15,000 व्यक्तियों से संबंदिग्द जो कागजात थे, वो सब जुटा लिये हैं। अब आपको इस पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, तो दोस्तो इन 15,000 के बारे में हमको पता कहां से चला, वो भी तो STF से ही सामने उजागर किया था इनको, तो इस बात को, इस बात पर भी आपको विश्वास करना होगा, कि STF ने इनके समख्ष जो भी कागज कारवाई है, वो सब आपकी पूरी करनी गई है, ठीक है ना, जब 15,000 का विश्वास किया है, तो इस बात के वी STF की बात को भी हमको मानन पड़ेगा, वही पर आप देखोगे कि सबसे में सवाल कि आखरकार वो बेस क्या है, जो आपकी कट ओफ कम जा सकती है, तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिएगा, कि जो पैट के द्वारा जो एक्जाम हुआ था, आपका सबसे पहले जूनियर असिस्टेंट का एक्जाम ह दोस्तों उस एक्जाम में आपने देखा होगा कि 65 नंबर का पूरा पेपर आया था, और उसमें से जो जनरल की कट ओफ गई थी, वो आपकी गई थी, 42.3, तो दोस्तों यहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हो कि result कितना परसेंटेज गया है, अगर मैं OBC कि लगा हूँ त आपका 64.96% यानि 64.96% गया था, तो दोस्तों बताइए अगर यहाँ पर 65% result गया है, तो लेकपाल की क्या condition होनी वाली है, यहीं नहीं, मैं बहुत कुछ एनिलाइज करके आया हूँ, अब आगे देखिए, जो दूसरा PT के दवार अप एक्जाम हुआ था, वो आपका हुआ था, यूपी तरपले सी, लोर PCS का एक्जाम दोस्तों, तो आपको यहाँ पर देख रहा होगा, इस स्क्रीन पर उसमें कितने माक्स थे, यानि कि 400 माक्स का वह हुआ था, दोस्तों, वहाँ पर जो जनरल की कट ओफ गई थी, वो कितनी गई थी, 299 गई थी, और OVC में कोई 75% गई, रजल्ट आपका 75% गया, यानि कि पहला आपको ने देखा एक प्रूफ, अब दूसरा प्रूफ में आपको देखा दिया, क्योंकि रजल्ट जादा जाही नहीं रहा, क्या आप पता ही, क्या इनमें आपके उश्यार बच्चे नहीं बेठे होंगे, इनमें भी उश प्रिशन पत्र था, उसमें जो हाइस्ट मार्ट, यानि आपकी जो कट ओफ रही है, दोस्तों, जनरल की, वो 316 पर गई है, और आपकी OVC में जरूर इसमें आपकी 11 नमबर कहूंगे, 305 पर रहा, मैं हाइस्ट माना हूं, जो जनरल की होती है, तो दोस्तों, यहां पर बता जर लगा सकते हो, मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूं, कि आखिरकार आपकी जो कट ओफ है, यह कम क्यों रह सकती है, अब एक और देखिए, आपका चोथा जो एग्जाम हुआ था, वो आपका सप्लाइ इंस्पेक्टर हुआ हुआ था, तो दोस्तों, आप स्क्रीन पर द कि आपकी कट ओफ कितनी जा सकती है, क्या एक बात बताइए, क्या यूपी एसाई में आपको उश्यार बच्चे नहीं थे, बताइए उसका इतना कम पर्सेंटेज कैसे गया, आप एक बात बताइए, असी पर गया था ना, जब नेगटिविटी नहीं थी, जब असी पर गय पर बी थे, इनने जो बच्चे पेपर दिये थे, उनमें से कई बच्चों ने लेखपाल का भी दिया है, अब एक बात अब आप एक बात बताइये, जिन बच्चों का इन्न में हो गया, UPSI में हो गया है, आपका सप्लाइइश प्लें इंस्पेक्टर में हो गया है, जूनि पिर पिर डी बी में न जाएं और बच्चों को भी वेख खुसी महईसूस होने दें जो आपको मिल गई है आपके सेलेक्शन देनी के बाद तो आप बताएए आपको भी इह है निविदन करना चाहिए आपको भी कमेंट वोक्स में लिखना चाहिए जिससे और बच्चे में नहीं बोल दिया था कि आपकी cut-off कम क्यों जाएगी तो दोस्तों यहां पूरा base आपको पता चल गया है जो आपके देखी आपका कोई भी exam होता है लगबग आपके 50% वो ही बच्चे होते हैं जो आपके लगबग सब exam की तियार करते हैं सब exam में अपना पार्टिशिपेट करते हैं तो दोस्तों उनसे ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि आपकी cut-off क्या रहने वाली है अब एक बात बताएं यह लेकपाल का क्या exam सरल आया था दोस्तों cut-off slow ही जाएगी नीचे जाएगी उसका base क्या है क्यों जाएगी cut-off कम वो सम्मेन आपको बता दिया चार-चार exam पर एनिलाइज करके लाया है यह कि GS Research Center ऐसे ही नहीं मैं कहता कि पक्की बात आपको यहां से मिलेगी इसने चैनल को सबिस्क्राइब कर दीजिए जानी कि उनके परणाम नहीं आपाए हैं उनके 15 November के बाद आपके क्या हैं आएंगे क्या दोस्तों आपने अख़वार की किलिप देखी है मैं आपसे पूछता हूं अख़वार तो मैं भी पढ़ता हूं डेली मेरे पास तो ऐसी किलिप कभी नहीं आए तो यूटूबर्स जो आपके मन में यह जो बाधा हैं बैठा रखिये ना कि अभी रजेट आने वाला है 15 November के बाद मैंने जैसा आपको पहले बताया था कि आपके November के फर्स्ट वीक में रजेट नहीं आ सकता पहले वीडियो में मैंने आपको का था लेकिन दूसरी मैंने आके कह दिया नहीं आ इसमें तो डेट मी नहीं देर कि बताईए ये कव का आपका आपका निउज पीपर है क्या आपने अगर आपने देखा है तो कमेंट वोक्स में लिखकर बताईए कि हमेरे पास यह न्यूज आई थी मैंने अखवारिये पढ़ाए यह रियल न्यूज है तो दोस्तों ऐसी ज आप चाहते हैं कि कोई भी दांजली बाज का सेलेक्शन हो क्या जिसने चीटिंग की है या जितने जिसने पैसे दिये हैं या पर जो 15,000 संदेग्त में सामिल है और जिसमें रियल में जो फड़ी बाड़ा जिसमें क्या है क्या उसका सेलेक्शन होना चाहिए आप भी यही च आपका result जल्दी ही आएगा, pension ना दीजिए, तो उम्मिद रखता हूँ, आपको 15,000 जो संदिर्द व्यक्ति हैं, उनके बारे में पता चलिया होगा, cut off आखिरकार क्यों जा सकती है, उसके base, 4-4 exam को analyze करके मैंने आपको बता दिया है, वो भी आपको समझ में आ गया होगा, और आपका result के बारे में जो अधांदलिया यूट्यूब पर जो माहौल वना रखा है, उससे थोड़ा सा बचिये, वो मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिया है, अब दोस्तों comment box में जरूर बताईएगा, कि आपके marks कितने हैं, क्या आप selection के करीब हैं या नहीं, और आपके अगर और और भी कोई query हो, तो comment box में लिखके जरूर बताईएगा, जिससे वह query आपके solve हो सके, और दोस्तों अगर नए आए हैं चैनल पर, तो ऐसे ही एक legal update जानने के लिए, जो real में सकते होते हैं, चैनल को subscribe कर लिजे, जिससे कोई भी informative वीडियो आई, या फिर कोई भी आ security है, उससे अब गत हो सके, तो मिलिंगे एक informative वीडियो के साथ, next वीडियो में, जैहिन, जैवारत.